हेलो एवरीवन, आज डेट है थर्ड ऑफ अक्टूबर 2021 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है। First important news the Hindu के फ्रंट पेज से रिट्रो टैक्स को लेकर के है। रिट्रो टैक्स की वजह से काफ़ी मैस क्रिएट हो गया था, बहुत सारी कंपनीज के साथ में हमारी इंडियन गवर्नमेंट का क्लैश देखने को मिला था और उसी को लेकर के अब हमारी गवर्नमेंट ने नए रूल्स एंड रेगुलेशंस निकाले हैं और उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि रिट्रो टैक्स जो था उस मैस को हम बिल्कुल खत्म कर देंगे। दो companies Cairn Energy and Vodafone के साथ में हमारी इंडियन गवर्नमेंट का क्लैश देखने को मिला। इसकी वजह से गवर्नमेंट ने क्लेम किया था। रिट्रो टैक्स होता क्या है कि बैक डेट में जाकर के आप किसी टैक्स को इम्प्लीमेंट कर दो कि मान लो किसी कंपनी ने हमारे यहाँ पर लगभग 2000 के लगभग यहाँ पर इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया तो 2012 में रिट्रो टैक्स आया और कंपनी से मांग की गई कि आप 2000 में यहाँ आए थे ना, तब से हमें इस रेट के ऊपर टैक्स पे करो। तो यही होता है रिट्रो टैक्स कि बैक डेट में जाकर के टैक्स लगाया जा सके। अब इसको लेकर के क्लैश हुआ, जो इंटरनेशनल कोर्ट है उनमें ये, ये जो केस जो चल रहा था वो गया और इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट के खिलाफ इसमें रिजल्ट आया। अब इसी को लेकर के गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन जारी किया है कि हम ये जो मैस क्रिएट हुआ इसको हम खत्म करेंगे। हालांकि गवर्नमेंट ने बोला है कि जिन भी कंपनी के साथ में हमारा क्लैश चल रहा था उनको रिफंड दिया जाएगा अगर उन्होंने रिट्रो टैक्स के तहत हमारे यहाँ पर पैसा जमा करवाया है। लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे, अ, tight rules and regulations implement करने की कोशिश की है इन कंपनीज के ऊपर कि आपको जो भी केसेज हमारे खिलाफ चल रहे हैं गवर्नमेंट के खिलाफ उन सबको वापस लेना होगा। इसके अलावा जो भी पैसा आपने दिया है रिट्रो टैक्स के तहत वो सब कुछ पैसा आपको वापस कर दिया, दिया जाएगा। लेकिन फ्यूचर में आपको किसी भी न्यू ऐसे नया केस जब आप लगाओ तो रिट्रो टैक्स के आधार पर आपको गवर्नमेंट को नहीं घसीटना है कोर्ट में, इस आधार पर कि रिट्रो टैक्स के आधार पर हमसे पैसा लिया गया था। तो ये रिट्रो टैक्स के बारे में बेसिक फैक्ट्स है। देखो क्या होता है कि जब किसी गवर्नमेंट के ये जो मुद्दे थे कि एनर्जी और वोडाफोन के, वो इंटरनेशनल लेवल पर शो हो गए थे। इससे वजह से क्या होता है कि बहुत सारी फॉरेन कंपनीज मान लो अट्रैक्ट हो रही थी कि उनको जाकर के इंडिया में इन्वेस्ट करना है, लेकिन इस तरीके के केसेस जब देखने को मिलते हैं तो उसका एक साइड इफेक्ट गिरता है। बहुत सारी कंपनीज ने हमारे इंडिया में इन्वेस्ट करने से मना कर दिया होगा और इससे क्या होगा कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो इंडिया में काफ़ी कम हो जाएगा, जिससे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट काफ़ी कम होगा और इससे एम्प्लॉयमेंट जो है वो भी काफ़ी कम अवेलेबल होगा। तो एक जो प्रॉब्लम, एक जो रिट्रो टैक्स, वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म में एक चेन में बहुत सारा साइकिल क्रिएट करता है, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमी लास्ट में अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होगी। Next important news, Election Commission of India ने एलजेपी के दो फैक्शन जो हैं, एलजेपी लोक जनशक्ति पार्टी, रामविलास पासवान की पार्टी, उनकी डेथ होने के बाद में उनके भाई, भाई पुष्पपति कुमार पारस और उनके बेटे चिराग पासवान, इनके बीच में क्लैश हुआ और इस पार्टी के दो फैक्शन हो गई। अभी क्या है कि बाई पोल इलेक्शन, बाई इलेक्शन होने वाले हैं, इसी को लेकर के ये बोला गया है कि दोनों के दोनों जो फैक्शन है वो एलजेपी के जो पार्टी का नेम है और पार्टी का जो सिंबल है, उस सिंबल जो है उसको यूज़ नहीं कर सकती। ये इलेक्शन कमीशन के द्वारा बोला गया है। इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और आर्टिकल 324 के तहत ये काम करती है। इलेक्शन कमीशन ऑफ India के बारे में आपको ये भी पता होगा कि जो किसी भी पार्टी को नाम देना, उसको सिंबल देना, किसी भी मान लो कोई पार्टी है उसको सिंबल देने का जो काम है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ India के द्वारा किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा और भी बहुत सारे वर्क होते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ India के, वो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताने हैं। देखो प्रीलिम्स में क्या होता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ India के किसी भी जो भी इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनको लेकर के स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि कौन-कौन से जो वर्क्स हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ India के हैं। तो क्लियरिटी होनी चाहिए कि कौन-कौन से वर्क्स ईसीआई के द्वारा किए जाते हैं और कौन से नहीं किए जाते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ जुडिशरी को लेकर के हमारे जो सीजीआई हैं उन्होंने एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला कि हमने अब तक मई जून से लेकर के 106 नाम हम गवर्नमेंट को सजेस्ट कर चुके हैं हाई कोर्ट में जो भी वैकेंसीज हैं उनको फिल करने को लेकर, लेकिन अभी तक जो गवर्नमेंट है उन्होंने 7 नाम्स को ही क्लियरिफाइड किया है। इसके अलावा 9 हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनके नाम को लेकर के भी हमने गवर्नमेंट को सजेशन दिए और गवर्नमेंट जो है उसमें से एक नाम को ही उन्होंने क्लियर किया है। उन्होंने ये भी बोला कि आने वाले समय में जस्ट जल्द ही ये सारी जो वैकेंसीज अगर क्लियर हो जाती हैं तो हमारे यहाँ पर जो भी वैकेंसीज हैं जुडिशरी में उन सबको फिल कर दिया जाएगा और जैसे ही जुडिशरी में जो वैकेंसीज हैं वो फिल होगी तो हम हमारी सोसाइटी के लास्ट पॉइंट तक जा करके, मतलब remotest corner and to the weakest person तक हम जस्टिस उपलब्ध करवा पाएंगे। इसके अलावा उन्होंने बोला कि growth could only be attain through equal and inclusive access to justice. Unequal access to justice lead to greater gaps in social fabric. अगर सभी को इक्वलिटी में जस्टिस मिलेगा तो जो गैप है वो क्रिएट नहीं होगा, लेकिन अगर इनइक्वलिटी क्रिएट होती है, अनइक्वलिटी क्रिएट होती है, तो जो गैप है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब पेंडेंसी है, देखो वैकेंसीज है, वैकेंसीज की वजह से केसेज की पेंडेंसी बढ़ती है, उसकी वजह से जो केसेज हैं वो पाइल अप होते जाते हैं। और इस पेंडेमिक ने तो हमारी बहुत सारी डीप रूटेड जो प्रॉब्लम्स है सोसाइटी में उनको एक्सपोज किया है। इसके अलावा लास्ट में उन्होंने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट में अपने ये बोला कि lack of health care, eviction from home and uncertainty about one's next meal, all these overflow from absence of justice. ये सारी जो प्रॉब्लम, मान लो किसी पर्सन को हेल्थ केयर नहीं मिल पा रही है, ठीक है, घर नहीं मिल पा रहा है, आने वाले समय में उसको ये नहीं पता कि सुबह का खाना खाया शाम को मिल या पाएगा या नहीं मिल पाएगा, ये सारी चीज़ें होती है, ये सारी प्रॉब्लम क्रिएट होगी जब जस्टिस एब्सेंस होएगा। और जस्टिस कब मिलेगा? जब हमारे यहाँ जुडिशरी में जो भी वैकेंसीज हैं उन सभी को फिल किया जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, अभी पंजाब जो है वहाँ पर हमने क्लैश देखा और वहाँ की जो गवर्नमेंट है, कांग्रेस गवर्नमेंट, वहाँ से नए सीएम अपॉइंट किए गए और जो पहले जो सीएम थे अमरिंदर सिंह, उन्होंने वहाँ से रेजिग्नेशन दे दिया। तो ये है राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत। उन्होंने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया। कल उन्होंने 2 अक्टूबर को दो इम्पोर्टेंट स्कीम जो है, प्रशासन शहरों के संग और प्रशासन गांवों के संग, ऐसी दो स्कीम उन्होंने लॉन्च की। और इस स्कीम के तहत जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने अपनी बात क्लियर की कि पंजाब में जो भी प्रॉब्लम हुई उसकी तरह हमारे यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम अपनी जो भी टर्म है, पाँच साल की टर्म होती है कोई भी इलेक्टेड गवर्नमेंट की, तो हम अपनी टर्म को कंप्लीट करेंगे। हमारे यहाँ पर मेजोरिटी है और हमारी मेजोरिटी को कोई भी नहीं छीन सकता है। Next important news, India China border को लेकर के देख लीजिए। यहाँ पर इंडिया चाइना जो L A C line of actual control, उसके बीच में रेगुलर प्रॉब्लम क्लैश चल रही थी और उसी को लेकर के डिस्कशन चल रहा है। तो अगले सप्ताह ये आशा की जा रही है आर्मी चीफ मनोज नरवणे के द्वारा कि इंडिया चाइना के बीच में जो टॉक्स हैं वो डिसाइड होंगी और हॉट स्प्रिंग जो एरिया है उसके ऊपर इस बार डिस्कशन होगा। ये जो एल ए सी है इसका मैप आप देख लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये जम्मू एंड कश्मीर है जिसको 5 अगस्त 2019 को दो यूटी में चेंज कर दिया गया। यहाँ पर है ये वाला जो एरिया है वो है लद्दाख यूटी और ये वाला जो एरिया है वो जम्मू एंड कश्मीर यूटी। यहाँ पर लद्दाख की हम बात करें तो ये जो रेड लाइन है ये है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये जो अक्साई चीन है वो चाइना के अंडर आता है। चाइना ने इसको ऑक्यूपाइड कर दिया था 1962 के वॉर के दौरान। यहाँ पर गालवान वैली जहाँ पर जून 2020 में क्लैश देखने को मिला। इसके अलावा हॉट स्प्रिंग पेंगोंग सो लेक जो है वहाँ पर आगे तक चाइना ने अपनी आर्मी को बढ़ा लिया था। तो ये सारे पॉइंट के ऊपर क्लैश चल रहा है। तो आशा की जा रही है, इस बार होप की जा रही है कि हॉट स्प्रिंग वाला जो एरिया है वहाँ पर इस प्रॉब्लम को सोल्व किया जा सकता है, इसके लेकर के डिस्कशन हो सकता है। ओके, तो ये क्लियर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी जो जगह है वो कहाँ पर सिचुएटेड है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज देखो, यहाँ देखिए, इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत का फेज सेकंड का ट्रायल हुआ। इसको जल्द ही इसका फेज थ्री का ट्रायल होगा और उसके बाद में अगस्त 2022 को इसमें जो हमारी इंडियन नेवी है उसमें इसको कमीशन कर दिया जाएगा। जब हम 75 इयर्स कंप्लीट कर चुके होंगे उसी समय हमारे यहाँ पर जो इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको भी हमारी इंडियन नेवी में कमीशन किया जाएगा। ये हमारे लिए एक प्राउड मोमेंट होगा कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो धीरे धीरे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी पैसा खर्च कर रही है और इसी की वजह से जो न्यू इनोवेशन हमारी गवर्नमेंट में या हमारी कंट्री में हो रहे हैं उसमें सारा जो मटेरियल, सारी जो पावर, सारा जो रिसर्च वो है वो इंडिजिनस तरीके से उसको डेवलप किया जा रहा है। अगर विक्रांत की अगर हम बात करें तो 76% तक जो है इसमें इंडिजिनस कंटेंट है। ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो हमारे इंडिया से डेवलप जो चीज़ें हैं वो ही इसमें लगाई गई हैं। Okay, next important news page number six से है।
हमारा जो वेस्टर्न बॉर्डर है पाकिस्तान और राजस्थान, पाकिस्तान के साथ में पहले तो आप अपनी बॉर्डर देखिए, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान एंड गुजरात, इन चार स्टेट के साथ में जो पाकिस्तान है वो अपनी बॉर्डर बनाता है और इसको रेड क्लिफ लाइन के नाम से जाना जाता है। ये आपको क्लियर है। अब यहाँ पर, यहाँ से और यहाँ तक जो राजस्थान है उसके चार स्टेट पाकिस्तान के साथ में बॉर्डर बनाते हैं, श्रीगंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। इस बॉर्डर एरिया के पास में दो कम्युनिटी के सोसाइटी के लोग रहते हैं, लंगा एंड मांगणियार। ये जो लंगा और मांगणियार हैं वो हमारे इंडिया में भी, राजस्थान वाले पार्ट में भी रहते हैं और यहाँ पर पाकिस्तान वाले पार्ट में भी रहते हैं। जब पास टाइम था, जब हमारे यहाँ पर अंग्रेजों का रूल था और इस एरिया में जब राजाओं का शासन था, तो उस समय ये जो लंगा मांगणियार हेरिटेज है इनको सेव किया जाता था। ये हमारे राजस्थान के फोक आर्टिस्ट हैं और इनकी परफॉर्मेंस को सेव किया जाता था वहाँ के जो किंग हैं। मतलब ये गाते थे और गाने के द्वारा जो राजा की जो भी जीवनी है उसके बारे में, उनकी फैमिली के बारे में ये सब कुछ अपने जो गाने हैं उनके थ्रू बताया करते थे। मतलब एक तरीके से जो हमारी हेरिटेज है, मान लो ये जो लोग प्रेजेंट टाइम में हैं इन्होंने अपने दादा से किसी राजा के बारे में सुना, उससे पहले जो लोग थे उन्होंने अपने किसी दादा बापा से बात सुनी, तो एक तरीके से जो हेरिटेज है, जो कल्चर है वो रेगुलर यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा था। जो हमारी हेरिटेज को, हमारी कल्चर को सेव करने का इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करते थे। अब धीरे धीरे जो इनकी हेरिटेज है वो ख़त्म होती जा रही है। तो इसी को लेकर के जोधपुर में एक रूपायन संस्थान है, उसी को लेकर के जो जोधपुर में जो रूपायन संस्थान है उसको 1960 में कोमल कोठारी और विजयदान देथा ने एस्टेब्लिश किया था। अब वहाँ पर इनकी जो भी गायकी है उसको सेव किया जा रहा है, रिकॉर्डिंग की जा रही है ताकि आने वाले समय में जो भी हमारी हेरिटेज है उसको सेव किया जा सके। Okay, next important news page number आठ से है। यहाँ पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के जो चीफ हैं मालदीव के अब्दुल्ला शाहिद, जिसको इंडिया ने भी सपोर्ट किया था, अब्दुल्ला शाहिद ने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि हम, मैंने जो है वो कोविशील्ड वैक्सीन लगवाई है और दोनों डोज लगवाई हैं और इंडिया ने हमारा सपोर्ट किया। इंडिया बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ जिसमें अलग-अलग तरीके से, जैसे कि मान लो कोवैक्स इनिशिएटिव के तहत, कमर्शियल शिपमेंट के तहत या फिर ग्रांट्स के तहत 100 कंट्रीज़ को 66 मिलियन वैक्सीन डोज पहुंचा चुका है। बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको इम्प्लीमेंट कर लिया है, बहुत सारी पॉपुलेशन ने इसको इम्प्लीमेंट किया है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं हुआ। फिर क्यों बहुत सारी कंट्री जो है वो कोविशील्ड को लेकर के बैन लगा रहे हैं? इनडायरेक्टली कमेंट किया गया यूके के ऊपर। हालांकि जो यूके है उसने बाद में अपना स्टेटमेंट को चेंज किया और कोविशील्ड को एक्सेस किया, लेकिन गवर्नमेंट के द्वारा जो भी हमारे सर्टिफिकेट जारी हो रहे हैं उसको लेकर के यूके गवर्नमेंट ने सहमति नहीं दिखाई है और उसका काउंटर करते हुए हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने यूके से जो नेशनल्स अगर हमारे इंडिया में आए तो उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है कि उनको कोविड की गाइडलाइंस के तहत कुछ समय तक उनको क्या रहना होगा, अपने आप को सेपरेट रखना होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने जल जीवन मिशन को लेकर के बोला है कि पाँच करोड़ हाउसेज वाटर कनेक्शन अब तक हम प्रोवाइड करवा चुके हैं दो हज़ार उन्नीस से। उन्होंने ये बोला कि जल्द ही हम कोशिश करेंगे कि सभी लोगों के यहाँ पर टैप वाटर कनेक्शन हो और टैप वाटर की वजह से जो क्लीन वाटर है वो सभी को अवेलेबल हो। जल जीवन मिशन के तहत सीएम पीएम के द्वारा उन्होंने बोला कि जल जीवन मिशन ऐप भी बनाया जाएगा, जिससे क्या होगा, अवेयरनेस क्रिएट होगी और इसके अलावा जो भी ये स्कीम है इसमें ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी भी क्रिएट होगी। राष्ट्रीय जल जीवन कोष को उन्होंने लॉन्च किया है, जहां पर इंडिविजुअल, इंस्टीट्यूशन, फिलेंथ्रोपिस्ट या फिर कोई भी भामाशाह, फिलेंथ्रोपिस्ट मतलब भामाशाह, अगर वो अपना पैसा यहाँ पर जमा करवाना चाहता है तो टैप वाटर कनेक्शन को लेकर के उनका पैसे को यूज किया जाएगा। Next important news, Assam accord को लेकर के ये आर्टिकल है। आसाम अकॉर्ड 1985 में हुआ था, राजीव गांधी जो सरकार है उसके बीच में और ए ए एस यू जो लीडरशिप है उनके बीच में। इसमें ये डिसाइड किया गया था, छः साल तक लगभग ये विरोध चला था और उसके बाद में 1985 में इस अकॉर्ड को साइन किया गया था कि इलीगल जो इमिग्रेंट्स हैं उनको रोका जाए, क्योंकि आसाम के जो भी रिसोर्सेज हैं उनके बीच उनके ऊपर भार क्रिएट हो रहा है। तो इसी को लेकर के जो आसाम गवर्नमेंट है उन्होंने एट मेंबर सब कमेटी बनाई है ताकि 1985 के जो आसाम अकॉर्ड है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो फ्रेमवर्क है उसको तैयार किया जा सके। Next important news science page से है। आज संडे है और साइंस पेज पर बताया गया है कि पूरे वीक के दौरान क्या-क्या रिसर्च हुआ। इस आर्टिकल में जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है यहाँ पर एक रिसर्च हुई है। देखो, एक टिनी प्लांट है जो plastic sheet that can digest low density plastic sheet. ये जो टिनी प्लांट है एल्गी का है, यूरोनेमा अफ्रीकनम बोर्जे इसका नाम है और ये कॉमनली एशिया, यूरोप और अफ्रीका में पाया जाता है। माइक्रोस्कोप के तहत जब इसको देखा जाता है तो इसमें ये माना गया कि हमारे वर्ल्ड में जो प्लास्टिक पोल्यूशन है वो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रहा है। प्लास्टिक पोल्यूशन का सिक्सटी परसेंट जो है उसी प्लास्टिक को इंडिया में कलेक्शन और रिसाइकल्ड किया जाता है और बचा हुआ जो प्लास्टिक है वो एक तरीके से पोल्यूशन क्रिएट करता है। हमारे जो मेट्रो सिटी की अगर हम टोटल बात करें, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता एंड मुंबई, इसमें से 21.2% टोटल वेस्ट निकलता है और सबसे हाईएस्ट नंबर पर है दिल्ली।
2011-12 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम बात करें इंडिया की, तो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने अपनी एनुअल रिपोर्ट में ये बोला कि पूरे साल में हमने 5.6 मिलियन मीट्रिक टन प्लास्टिक प्रोड्यूस किया है। अब देखो इतना प्लास्टिक है जिसमें से सिर्फ 60% क्या होता है उसको रिसाइकल किया जा सकता है और बचा हुआ जो है वो पोल्यूशन क्रिएट करता है। तो इसके लिए गवर्नमेंट जो है वो बार-बार ये कोशिश कर रही थी कि इस तरीके की टेक्नोलॉजी डेवलप हो ताकि इस प्लास्टिक को ख़त्म किया जा सके। और अब इसी तरीके का एक एल्गी खोजा गया है, डिस्कवरी की गई है इस एल्गी वेराइटी की, और इसमें माना गया है कि ये जो है वो प्लास्टिक को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। अब आने वाले टाइम में इसमें और ज़्यादा रिसर्च होंगे, तब जाकर के देखा जाएगा कि इसके रिजल्ट कितने शानदार होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है एफ ए क्यू पेज से। फर्स्ट आर्टिकल है फायर क्रैकर्स को लेकर के। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में फायर क्रैकर्स को बैन कर दिया था कि इसमें 6 ऐसे टॉक्सिक केमिकल्स को यूज किया जाता है, उसके ऊपर बैन लगा दिया था। 2015 में सुप्रीम कोर्ट में केस जारी हुआ था कुछ बच्चों के द्वारा, उन्होंने ये बोला था कि आर्टिकल 21 के तहत सभी को एक हेल्दी एनवायरनमेंट में रहने का पूरा राइट है, सभी को राइट टू क्लीन एयर दिया गया है और इसको सेव करना हमारी जुडिशरी का काम है। तो ये जो जुडिशरी है उन्होंने 2018 में बैन लगा दिया, फायर क्रैकर्स को बैन कर दिया गया और उन्होंने ग्रीन क्रैकर्स की तरफ अपना इनिशिएटिव स्टार्ट किया। प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारी इंडस्ट्री इसमें लगी हुई है, बहुत सारा एम्प्लॉयमेंट ये इंडस्ट्री जनरेट करती है, तो इसको ट्रांसफ़र करने में बहुत सारे जो लोग हैं उनकी लाइवलीहुड छिन जाएगी। इसी के लिए अब इसमें भी प्रॉब्लम है, बहुत सारी इंडस्ट्री जो है वो अपने आप को ईजिली ट्रांसफ़र कर लेंगी जो रेगुलर फायर क्रैकर्स हैं उनसे ग्रीन फायर क्रैकर्स की तरफ, लेकिन बहुत सारे इंडस्ट्री ओनर ऐसे हैं जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो इजीली इसको ट्रांसफ़र कर पाएँ। तो ये जो फायर क्रैकर्स हैं वो पोल्यूशन क्रिएट करते हैं, पोल्यूशन क्रिएट करने के साथ हमारी हेल्थ जो है उसका नुकसान होता है और देखो एमिशन जो है वो हमें काफ़ी कम करना होगा। दीपावली की रात की दिल्ली में एक रिसर्च होता है और उस रिसर्च में ये देखा गया 2016 में सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा एक स्टडी रिसर्च हुई। उन्होंने बोला कि पहले एयर में जिस भी केमिकल का, जो भी टॉक्सिक केमिकल है उसका लेवल बहुत कम था, 0.268 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर, और ये बाद में इंक्रीज हो जाता है 95.94954 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर। तो देखो कितना लेवल इंक्रीज हो जाता है एक रात में। ये सारी जो चीज़ें हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं और जो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, ठीक है, सिमिलर तरीके का जो स्पाइक है वो चाइना और यूके में भी देखने को मिला कि इसी तरीके से जब फायर क्रैकर्स को किया जाता है तो उसकी वजह से जो पोल्यूशन लेवल है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। पोल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता है, जिससे पीपल्स की जो हेल्थ है वो इफेक्ट होती है, एनिमल्स की हेल्थ जो है वो इफेक्ट होती है और इंडियन सिटीज़ में जो क्वालिटी है एयर पोल्यूशन जो है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो इसको लेकर के ये बैन लगाया गया है, इसीलिए न्यूज़ में है इस वीक ये। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर हमारे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को लॉन्च किया 27 सितंबर को। इसमें क्या किया गया, टारगेट क्या रखा गया है कि कोई भी पर्सन वो अपनी पर्सनल आईडी इस ऐप के ऊपर क्रिएट करेगा और जो पर्सनल आईडी है वो अपने फ़ोन नंबर से भी क्रिएट कर सकता है, अपने आधार कार्ड से भी क्रिएट कर सकता है और आने वाले समय में पैन कार्ड को भी इसके लिए ईजिली अवेलेबल कर दिया जाएगा। अब इसमें जब वो अपनी जो भी आईडी क्रिएट करेगा उसकी जो भी हेल्थ इशू जो रहे हैं उन सबको रजिस्टर किया जाएगा। और रजिस्टर करने के दौरान क्या होगा कि मान लो एक पर्सन जो है वो दिल्ली में वर्क करता है, उसको अब कर्नाटका शिफ्ट होना है, बेंगलुरु शिफ्ट होना है। अब उसके हेल्थ इश्यूज़ को लेकर के उसकी जो भी फाइल्स हैं उसको अगर वो साथ में लेकर के जाता है तो बहुत प्रॉब्लम उसके लिए क्रिएट होगी, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र, आपके बेसिक नीड के सामान, साथ में आपकी जो मेडिकल हिस्ट्री है उसके सारे डॉक्यूमेंट्स। अब जब यहाँ ऐप पे रजिस्टर कर दिया जाएगा तो सारी आपकी जानकारी ऐप पे होगी। अब ऐप पे जब जानकारी होगी तो अब यहाँ से आप दूसरे डॉक्टर के पास में ट्रांसफ़र होते हो तो मान लो एम्स दिल्ली का जो डॉक्टर है वो सारी की सारी जो हिस्ट्री है वो ट्रांसफ़र कर देगा वहाँ के किसी स्पेशल डॉक्टर को। हाँ, इसमें एक प्रॉफिट और होगा। पहले क्या होता था कि जो डॉक्टर्स हैं वो हमें खुद को सजेस्ट करने होते थे, पूछना होता था। ज़्यादातर जो लोग हैं वो अपनी फैमिली में किसी से पूछते हैं कि इस प्रो, ये प्रॉब्लम है, कौन से डॉक्टर को दिखाएं। अब इस ऐप के थ्रू आपको आपके एरिया में जो बेस्ट सर्जन है, बेस्ट डॉक्टर्स हैं वो सजेस्ट किए जाएंगे और उसके थ्रू आपके जो ट्रांसफ़र है, ट्रांसफ़र जो है आपकी मेडिकल हिस्ट्री वो ईजिली ट्रांसफ़र हो जाएगी। इससे क्या होगा कि जो पर्सन है उसकी सारी की सारी हिस्ट्री को पढ़ने में डॉक्टर को कोई परेशानी नहीं होगी। ये भी पता चलेगा कि कौन-कौन सी ड्रग्स सबको तक उसको दी गई हैं, कौन-कौन से उसके सारी जो जांच है, इंस्पेक्शन हो गए हैं, ये सब कुछ ईजिली कवर हो जाएगा। अब प्रॉब्लम ये है, एक तो ट्रांसपेरेंसी की प्रॉब्लम है। हालांकि जो गवर्नमेंट है उन्होंने बोला है कि जब तक इंडिविजुअल लेवल पर कंसेंट नहीं मिल जाती तब तक उनके कोई भी प्राइवेट डाटा को रिलीज नहीं किया जाएगा। लेकिन मेजर प्रॉब्लम ये हो होगी कि अवेयरनेस जो है वो हमारे इस डिजिटल हेल्थ मिशन को लेकर के वो नहीं होगी। इसका जो इकोसिस्टम है किस तरीके से वर्क करेगा उसको लेकर के भी ज़्यादा वर्क हो, मतलब एक तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट होगी। आप ये मान सकते हो lack of access to technology and poverty, ये दो चीज़ें जो हैं वो इस मिशन को हैम्पर करेंगी। मतलब लोगों के पास में टेक्नोलॉजी है लेकिन अवेयरनेस नहीं है कि किस तरीके से काम करना है। दूसरा पॉवर्टी, लोगों के पास में गैजेट्स ही नहीं है, ऑनलाइन की सुविधा ही नहीं है। तो जब ऑनलाइन की सुविधा ही नहीं होगी इस तरीके के मिशन में वो रजिस्टर कैसे करेंगे ना। तो ये दो बेसिक प्रॉब्लम है, इनको सोल्व करने पर हम इस मिशन को अच्छे से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और जो हमारा हेल्थ एरिया है उसमें एक तरीके से मेजर चेंजेस ये लेकर के आएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, यहाँ पर ये जापान के नए पीएम अपॉइंट किए गए हैं फ्यूमो फ्यूमियो किशिदा। ओके, फ्यूमियो किशिदा जो हैं उन्होंने जापान के हंड्रेड प्राइम मिनिस्टर हैं और मिस्टर किशिदा ने योशिहिदे सुगा, पहले इससे पहले पीएम जो थे वो योशिहिदे सुगा थे और उनकी जगह ले ली है। नेक्स्ट है ट्यूनीशिया की पहली वीमेन्स पीएम बनी है नजला बोडेन रोमधानी। ये जो the geologist has to study the economy amidst a worsening political crisis. ये ट्यूनीशिया जो है वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है और ये फर्स्ट वहाँ की वीमेन पीएम बनी है। तो ये अच्छी बात है कि वीमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो ग्लोबल लेवल पर पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.